रेगुलर बेसिस के गवर्नमेंट teachers की एक बड़ी भर्ती आ गई है। PGT TGT teachers के लिए वैकेंसियां हैं, इसमें काफ़ी सारी पोस्ट हैं अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए। ऑनलाइन ही आपको इनके लिए अप्लाई करना होगा और जो इसका सिलेक्शन होगा आपका रिटन एग्जाम के बेसिस पे होना है, क्योंकि रेगुलर बेसिस की recruitment है। इससे जुड़ी हुई सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से इसके ऑफिशियल डिटेल्ड Notification के माध्यम से हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और 100% ऑथेंटिक और जेन्युइन recruitment से जुड़ी हुई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। देख लेते हैं कहां से recruitment आ रही है, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, PGT TGT teachers के किस किस सब्जेक्ट के लिए वैकेंसियां हैं, क्या एलिजिबिलिटी, क्या एप्लीकेशन फीस है, कहां कैसे जाके आपको इन पदों के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो ठीक है, शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। सबसे पहले वैकेंसी की डिटेल हम देखेंगे। प्रिंसिपल की टोटल 144 वैकेंसियां, ये देखिए रेगुलर बेसिस की recruitment है। सड़सठ हजार सात सौ pay matrix cell one level thirteen of revise scale of pay 2017। PGT English total 27 vacancy regular basis, starting salary सैंतालीस हजार छह सौ। PGT फिजिक्स तिरतालीस वैकेंसी हैं, pay matrix cell one level 11 of revise scale of pay. इसके बाद PGT केमिस्ट्री की 36 पोस्ट हैं, PGT बायोलॉजी की 22 वैकेंसियां हैं, PGT मैथमेटिक्स की 36, ये तो हैं PGT की, और PGT के लिए स्टार्टिंग सैलरी सैंतालीस हजार छह सौ। इसके बाद आ गई है TGT. सबसे पहले TGT इंग्लिश सैलरी चौवालीस हजार नौ सौ पैंसठ वैकेंसी है रेगुलर बेसिस की। TGT सोशल स्टडीज सत्तानवे वैकेंसी है रेगुलर बेसिस की। TGT Odia 48 post regular basis. TGT mathematics चौवालीस चौवन पोस्ट है रेगुलर बेसिस। TGT साइंस की बावन वैकेंसियां। पीईटी फिजिकल एजुकेशन टीचर की तिहत्तर पोस्ट है, पैंतीस हजार चार सौ स्टार्टिंग सैलरी रेगुलर बेसिस की, और Computer Teacher की कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की यहाँ वैकेंसियां हैं चालीस पोस्ट हैं। टोटल सात सौ सैंतीस वैकेंसियों के लिए ये recruitment आई हुई है। और कब से कब तक आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं? ऑनलाइन एप्लीकेशन या ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप आज बाईस दस दो हजार बीस से कर सकते हैं, आज से स्टार्ट हो गया है। और अप्लाई करने की अंतिम तिथि या ऑनलाइन रजिस्टर करने की अंतिम तिथि 23 नवंबर 2020 शाम 5 बजे तक है। और फीस जमा कराने की अंतिम तिथि 25 नवंबर 2020 रात्रि ग्यारह बज के और पैंतालीस मिनट तक। फीस आप डेबिट, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के माध्यम से ही जमा करा सकते हैं। ऑनलाइन ही आपको सारा प्रोसेस इसका करना होगा। जहां तक ऑफिशियल वेबसाइट की बात है, ये देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आपको इनके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। सारे इंस्ट्रक्शंस दी गई, ये पढ़ना है, यहाँ क्लिक करना है, फिर स्टार्ट करना है, उसके बाद रजिस्टर करके आप ऑनलाइन इनके लिए आवेदन कर सकते हैं।
अब देख लेते हैं बाकी की डिटेल्स जो इस recruitment से जुड़ी हुई हैं। ओडिशा आदर्श विद्यालय संगठन की तरफ से ये recruitment आई हुई है। अब इनके लिए देख लेते हैं हम क्वालिफिकेशन। इसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कोई भी भारत का नागरिक इनके लिए आवेदन कर सकता है। ये दे रखी है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जर्नल जो है, candidate must have passed M I L Odia up to M E standard. तो दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में सबसे ऊपर ही दे दिया गया है ओडिया लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, सीधी सी बात ये है अगर आपको इन पदों के लिए आवेदन करना है। ओडिशा के लिए recruitment है और इनके लिए ओ टेट पेपर टू या फिर सीबीएसई के द्वारा से जो सी टेट कंडक्ट कराया जाता है उसका पेपर टू आपका क्लियर होना आवश्यक है। तो सी टेट वाले कैंडिडेट भी इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, तो ये आप ध्यान रखिएगा। प्रिंसिपल के लिए एकेडमिक क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, मास्टर्स डिग्री आपके पास होनी चाहिए पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ और उसी के साथ साथ B.Ed की डिग्री और उसी के साथ साथ अच्छा खासा एक्सपीरियंस भी आपके पास होना चाहिए अगर आप प्रिंसिपल के पद के लिए आवेदन करते हैं तो। इसके बाद बारी आती है TGT ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए चार साल का integrated degree course regional college से अगर आपने कर रखा है, जो कि एनसीईआरटी के द्वारा कराया जाता है, कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ, और S C S T physically handicapped और एस सी बी सी के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ, तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। कंसर्न सब्जेक्ट में आपका ये होना चाहिए, या फिर आपने बैचलर्स डिग्री आर्ट या साइंस के कंसर्न सब्जेक्ट के साथ कर रखी है कम से कम पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ अनरिजर्व्ड के लिए, बाकी के लिए पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ, और उसी के साथ साथ अगर आपने B.Ed कर रखी है तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। और आप ध्यान रखिएगा सी टेट का पेपर टू या उड़ीसा टेट का पेपर टू क्लियर होना भी आवश्यक है। TGT इंग्लिश के लिए जो कंसर्न सब्जेक्ट हैं वो हैं English as an honours pass elective major special subject at graduation level. इसी तरह से TGT ओडिया के लिए ओडिया कंसर्न सब्जेक्ट या मेन सब्जेक्ट आपके पास ग्रेजुएशन में होना चाहिए। TGT सोशल स्टडीज के लिए देख लीजिए, चार सब्जेक्ट दिए गए हैं, इनमें से कोई एक सब्जेक्ट आपके पास जरूर से जरूर हो ग्रेजुएशन में, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस या इकोनॉमिक्स। और इसी के साथ साथ जो यहाँ आठ सब्जेक्ट दिए गए हैं इनमें से भी एक सब्जेक्ट आपके पास जरूर से जरूर हो, history, geography, economics, political science, Indian polity, Indian economics, Indian geography, landmark in Indian history as honours elective pass. इसके बाद TGT मैथ्स के लिए, TGT साइंस के लिए देख लीजिएगा, कंसर्न सब्जेक्ट में आपने अगर ग्रेजुएशन कर रखी है तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। देखिए कैंडिडेट हैविंग स्पेशल B.Ed और DEd are not eligible for the post of TGTs. Special B.Ed वाले आवेदन नहीं कर पाएंगे इन पदों के लिए, जो नॉर्मल B.Ed कंडक्ट कराई जाती है वही अगर आपने कर रखे तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए बीपीएड या एमपीएड आपने कर रखा है तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। और ओडिया और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आप बच्चों को पढ़ा पाएं। और TGT के लिए भी यही है, देखिए condition, proficiency in teaching both Odia and English medium. इसके बाद Computer Teacher जो कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की recruitment है उसके लिए बी बीटेक कंप्यूटर साइंस में अगर आपने कर रखा है, IT, MCA, MSc IT या एमएससी कंप्यूटर साइंस कर रखा है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, या फिर बी लेवल डोएक कर रखा है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, या बीसी या बीएससी कंप्यूटर साइंस में कर रखे तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इंग्लिश और ओडिया दोनों मीडियम में आप बच्चों को पढ़ा पाएं। इसके बाद बारी आती है PGT की।
PGT के लिए आपके पास मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए कम से कम 50 प्रतिशत अंकों के साथ, और अगर आप S C, S T, S C, B C या फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 45 प्रतिशत अंकों के साथ मास्टर्स डिग्री आपके पास होनी चाहिए। किस सब्जेक्ट में कंसर्न सब्जेक्ट दे दिए गए हैं? PGT इंग्लिश के लिए इंग्लिश में, PGT मैथ्स के लिए मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स में, PGT फिजिक्स के लिए फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, अप्लाइड फिजिक्स या न्यूक्लियर फिजिक्स में, PGT केमिस्ट्री के लिए केमिस्ट्री या बायोकेमिस्ट्री में, PGT बायोलॉजी के लिए botany, zoology, life science, bioscience या जेनेटिक्स में, माइक्रोबायोलॉजी, मोलिकुलर बायो, काफ़ी सारी यहाँ ऑप्शन है PGT बायोलॉजी के लिए, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। बोटनी और जूलॉजी ग्रेजुएशन लेवल पे जरूर से जरूर आपके पास हो, या फिर और बैचलर्स डिग्री इन एजुकेशन, इसी के साथ साथ B.Ed भी आपके पास जरूर से जरूर हो अगर आपको इन पदों के लिए आवेदन करना है। Concern subject masters degree plus BEd और उसी के साथ साथ उड़िया और इंग्लिश दोनों मीडियम में आप बच्चों को पढ़ा पाएँ, कंप्यूटर एप्लीकेशंस की नॉलेज भी आपके पास हो। स्पेशल B.Ed या डीएड वाले कैंडिडेट इनके लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। अब बारी आती है एज लिमिट की। एक नौ दो हज़ार बीस को एज लिमिट क्या होनी चाहिए? प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए पचास साल, बाकी अदर पोस्ट के लिए बत्तीस साल अपर एज लिमिट है। मिनिमम एज इक्कीस है एक नौ दो हज़ार बीस को। S C, S T, women, S C B C के लिए अपर एज लिमिट में पाँच साल की छूट दी जाएगी। फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी के कैंडिडेट्स को अपर एज लिमिट में दस साल की छूट दी जाए। इसके बाद दिया गया है selection process. Candidate will be selected on the basis of their performance in computer based test CBT, interview and performance test as applicable and specified by these modalities put together. तो दोस्तों सबसे पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम मतलब रिटर्न होगा ऑब्जेक्टिव टाइप का, उसके बाद आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा, उसके बाद स्किल टेस्ट, प्रोफिशिएंसी टेस्ट आपका चेक किया जाएगा। तो उसके हिसाब से कैंडिडेट का शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, फिर सिलेक्शन किया जाएगा। और जहां तक इनके लिए एप्लीकेशन फीस की बात है, प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए पंद्रह सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है और S C, S T, P W D category के कैंडिडेट्स के लिए एक हजार रुपये एप्लीकेशन फीस है। और जो बाकी पोस्ट रह गई हैं उनके लिए एक हजार रुपये एप्लीकेशन फीस है और एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए सात सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है। तो दोस्तों यही जानकारी आप तक पहुंचानी थी वीडियो के माध्यम से। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर करें और इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।